Hello friends, welcome back to my channel Rj beauty and lifestyle. आज फिर से आ गई हूँ मैं आपके साथ में एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके, जहाँ पे मैं आपको दो प्रोडक्ट के बारे में नॉलेज देने वाली हूँ। दोनों ही अलग अलग प्रोडक्ट है, बट दोनों का जो काम है वो सेम है। तो मैं बात कर रही हूँ compact powder and translucent powder. दोनों ही प्रोडक्ट जो हैं आपको पता होगा हमारे मेकअप को सेट करने का काम करते हैं, बट किसको कब यूज़ करना है अगर ये नहीं पता है तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होने वाली है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो सबसे पहले हम बात करते हैं compact powder की। इस तरह के compact powder जो होते हैं ये प्रेस्ड फॉर्म में होते हैं। इस तरह से हमें स्पंज या फिर ब्यूटी ब्लेंडर के साथ में इसको डैप करके और फिर हमारे फेस पे इस तरह से इसको लगाना होता है। ये भी काम मेकअप को सेट करने का ही करता है। और वहीं हम बात करें इस तरह के loose powder की, तो ये हमें इस तरह से लूज़ फॉर्म में मिलते हैं। ये लूज़ होते हैं, इसके जो पार्टिकल होते हैं वो बिल्कुल पतले बारीक होते हैं और ये बिल्कुल फाइन पाउडर होते हैं और ये भी हमारे मेकअप को सेट करने का ही काम करते हैं। बट दोनों में difference ये है कि जो compact powder होते हैं ना, इसको हम बिना मेकअप किए भी यूज़ कर सकते हैं। लाइक जैसे हमने अपना स्किन केयर किया और सिर्फ हमें एक प्रोडक्ट लगाना है, तब हम इस तरह के कॉम्पैक्ट को भी यूज़ कर सकते हैं। ये हमें एक हल्की सी कवरेज भी दे देता है और हमारे फेस पे ऑयल को, शाइन को भी कंट्रोल कर देता है और ये बहुत अच्छे से आपका एक नॉर्मल सा नेचुरल बेस बना देता है, जिसकी थोड़ी सी आपको कवरेज भी मिल जाती है और आपके फेस पे ये मैट इफेक्ट भी देता है। बट वहीं हम बात करें अगर loose powder की, तो ये loose powder जो होते हैं ये सिर्फ और सिर्फ हम मेकअप करने के बाद में ही यूज़ करते हैं बेकिंग करने के लिए। ट्रांसपेरेंट पाउडर होते हैं, translucent powder होते हैं, इन्हीं को हम loose powder भी बोलते हैं। ये अलग अलग शेड में होते हैं, स्किन टोन के अकॉर्डिंग यूज़ होते हैं। ट्रा, translucent powder होते हैं, banana powder होते हैं और अलग अलग शेड भी आते हैं इनके। तो इसको हम ब्यूटी ब्लेंडर से यूज़ कर सकते हैं, स्पंज के साथ यूज़ कर सकते हैं और ब्रशेस के साथ भी यूज़ कर सकते हैं। बट इसको हम बेस बनाने के बाद ही यूज़ करते हैं। हमारे बेस को सेट करने के लिए, बेस को वहीं के वहीं लॉक करने के लिए, फाइन लाइंस को कंट्रोल करने के लिए, ऑयल को कंट्रोल करने के लिए इसको बेस बनाने के बाद यूज़ करते हैं। तो जो मेजर इन दोनों में difference होता है वो यही होता है कि जो compact powder होते हैं ये हमें फिनिश भी मैट देते हैं, इसको हम मेकअप करने से पहले भी यूज़ कर सकते हैं, ऑयल को भी कंट्रोल करता है ए, और एक थोड़ी सी कवरेज भी हमें हमारे फेस पे देता है, जिससे कि हम अगर डेली वेयर में हमें कोई प्रोडक्ट यूज़ करना है जिससे हमें थोड़ी सी कवरेज भी मिल जाए और हमारे डार्क स्पॉट्स वगैरह भी कवर हो जाए, तब हम इसको यूज़ कर सकते हैं। बट जो translucent powder होते हैं उसको हम ऐसे ही नॉर्मली यूज़ नहीं कर सकते हैं, because ये बेस के ऊपर यूज़ होता है मेकअप को लॉक करने के लिए। और अगर हम बात करें कि दोनों में से मेकअप को सेट कौन अच्छे से करता है और किसकी फिनिश ज़्यादा अच्छी आती है और जो ज़्यादा लॉन्ग लास्ट भी करता है, तो वहाँ पे translucent powder, banana powder, loose powder ज़्यादा अच्छा वर्क करते हैं। ये मेकअप को ज़्यादा अच्छे से लॉक करता है, आपकी जो क्रीज लाइन्स होती है उसको अच्छे से सेट कर देता है, आपका कंसीलर वहाँ बिल्कुल भी जमा नहीं होता है, मेकअप को बहुत अच्छे से सेट करता है, ऑयल को बहुत अच्छे से कंट्रोल करता है, आपके बेस को बिल्कुल मैट इफेक्ट दे देता है और बेस जो है आपका बहुत अच्छा लॉन्ग लास्ट करता है, बिल्कुल वाटरप्रूफ हो जाता है और स्वेट को भी कंट्रोल करता है। वहीं हम वहीं अगर हम कॉम्पैक्ट की बात करें तो कॉम्पैक्ट हमारे मेकअप को सेट तो करता है बट इतना अच्छे से नहीं जितना अच्छे से loose powder करता है। तो दोनों के अपने अपने बेनिफिट हैं। इसको हम मेकअप करने से पहले भी यूज़ कर सकते हैं, ये हल्का सा कवरेज दे देता है हमारे फेस पे और ये जो है सिर्फ मेकअप के बाद में, बेस बनाने के बाद में ही यूज़ कर सकते हैं। तो यही दो मेजर difference होते हैं।
Compact powder and translucent powder में। तो I hope अब आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा दोनों प्रोडक्ट को लेके, और अब आपको पता होगा कि आपको कब कौन सा प्रोडक्ट यूज़ करना है। जैसे कि अगर आपने कोई फुल कवरेज प्रोडक्ट यूज़ किया है, फुल कवरेज फाउंडेशन यूज़ किया है, कंसीलर यूज़ किया है, तो उसके बाद में आपको एस और बहुत ज़्यादा कवरेज की ज़रूरत नहीं होती है। बट अगर आपने उस टाइम पे कॉम्पैक्ट यूज़ किया तो वो आपको और एक एक्स्ट्रा कवरेज दे देगा जिसकी आपको ज़रूरत नहीं थी। तो उस टाइम पे आपको यूज़ करना चाहिए एक translucent powder. Translucent powder all skin type पे जाता है, इसका कोई कलर नहीं होता है, ये ऑल स्किन टाइप पे चला जाता है। जैसे मैं आपको दिखाती हूँ, ये इस तरह से वाइट कलर का होता है। तो ये सभी स्किन टोन वाले यूज़ कर सकते हैं। ये स्किन पे लगने के बाद में आपके स्किन टोन के अकॉर्डिंग सेट हो जाता है और आप इसको बेकिंग के लिए यूज़ करते हो और थोड़ी देर में जब आपका मेकअप वहाँ से सेट हो जाए तो आप वहाँ से इसको रिमूव कर सकते हो। तो इस तरह से translucent powder का यूज़ करते हैं और किस तरह से कॉम्पैक्ट का यूज़ करते हैं वो भी मैंने आपको बता दिया। तो I hope अब आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा दोनों प्रोडक्ट को लेके। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना इसी तरह के और भी इन्फॉर्मेटिव एंड हेल्पफुल वीडियोस को देखते रहने के लिए।